गोकुलधाम कुरुद bhilai स्थित मां गोमती गौ सेवा समिति लगातार 10 वर्षों से गौवंश की सेवा निस्वार्थ भाव से करता आ रहा है। हाल फिलहाल में समिति ने कुत्तों द्वारा गंभीर रूप से घायल कर दिए गए नन्हे गोवंश की जान बचाई और उसका इलाज गौशाला में किया जा रहा है।
मां गोमती गौ सेवा समिति वह नाम है जो पूर्णतः निस्वार्थ भाव से सड़कों पर घायल गौवंशों की सेवा विगत दस वर्षों से करता आया है और इनका गौठान गोकुल नगर कुरुद bhilai में स्थित है। एक बार पुनः इस समिति के संयोजक को खबर लगी कि एक नन्ही गौवंश को आवारा कुत्तों ने गंभीर रूप से घायल कर दिया है। तभी समिति के संयोजक संजय साहू तत्काल अपनी टीम लेकर मौके पर पहुंचे और उन्होंने उस नन्हे गौवंश का उपचार कुछ देर वहीं पर किया। तत्पश्चात उसे गौशाला ले आया गया, जहां उस नन्हे गौवंश का उपचार डॉक्टरों की देखरेख में किया जा रहा है और रैबीज के इंजेक्शन भी लगाए जा रहे हैं। मां गोमती गौ सेवा समिति के संयोजक संजय साहू ने इस घटना की पूरी जानकारी देते हुए समिति द्वारा किए गए कार्यों की जानकारी ग्रैंड ACN news टीम को दी है।
विगत दस वर्षों से हम लोग लगातार गौ सेवा के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। उद्देश्य है कि मतलब अपाहिज और असहाय गौवंश को जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा दिलाना मतलब उनकी सेवा करना। कचांदुर सीएम कचांदुर रोड में तालाब के किनारे गाय बछिया थी छोटे सी मतलब उसको कुत्ते बहुत बुरी तरह से नोचे हुए थे। तो पता चला तो जाके देखे तो बहुत बुरी हालत में थी वो। तो वहीं पे उसका तत्काल उपचार करके हमारे गौठान गौ सेवा केंद्र में लाके उसको लगातार अभी इलाज चल ही रहा है उसका बछिया का। जहाँ तक है, बहुत जब ज़्यादा दयनीय है तो वैसे ही केस मिलते हैं तो हम सबको ला के अपने यहाँ पे रख के उनका सेवा करते हैं। उनको तकलीफ़ों से मुक्ति दिलाना हमारा मेन है कि रोड में ना पड़े रहें वो भूखे प्यासे तो हमारा शेल्टर में ला के उनको रख के खाना पीना दवा सब करते हैं हम लोग। हाँ कुछ लोग जुड़े हुए हैं। हाँ यातायात विभाग से शर्मा जी, विजय शर्मा जी हैं, उनका तो सहयोग सदैव रहता है। हाँ उनका बहुत सहयोग रहता है, यातायात विभाग का बहुत सहयोग रहता है। बस सेवा करना है, ज़्यादा से ज़्यादा उनको तकलीफ़ों से रोड में पड़े हैं, दुर्घटना में घायल होकर पड़े हैं, जिसको कोई नहीं कर, कर, कर रहा है तो उनको हम अपने यहाँ ला के उनका सेवा करना है। मेन उद्देश्य वो उनको तकलीफ़ों से मुक्ति दिलाना है। उनसे यही अपील है कि गौ वंश को भी जान होती है, गाड़ी आप लोग थोड़ा देख के चलाइए, उनको तकलीफ होती है, उनको भी उनको इलाज मतलब बहुत मुश्किल है उनका इलाज होना। हड्डी टूटने के बाद क्या आदमी इलाज आराम से कर सकता है, लेकिन उनका इलाज बहुत मुश्किल होता है। दुर्घटना से बचाया जाए, मेरी यही अपील है।
मां गोमती गौ सेवा समिति द्वारा निस्वार्थ भाव से किए जा रहे गौवंशों की सुरक्षा के लिए उन्होंने प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से मिलने वाले सहयोग के लिए सभी का आभार भी जताया है। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.